वाव देखा आपने इस हैर ट्रीटमेंट में तो लगता है रंग बिरंगे प्रोड़क्स की एक्सप्रेस लग गई है यहाँ पर कुछ ऐसी ही रंग विरंगी है सास बखू और बेटिया में हमारी फेवरिट सीरियल एक्सिप्रेस भी जो फटा फटा में घुमाईगी हमारे फेवरिट सीरियल के स्टेशन्स पर चनि कलर्स के सीरियल गट बंदर में शुरू हो गया है सोतनो का ड्रामा असल में शुरू हो गई है माया और रगु की शादी की तैयारिया और इसलिए रगु माया को मार्केट लाया है शगुन की चूडियों की शॉपिंग करने के लिए और ऐसे में रगु और माया का पीछा कर रही है धनक लेकिन माया धनक को देख लेती है और चूडी ना जाने क ड्रामा करने लगती है और धनक को जलाने के लिए माया ऐसा ड्रामा करती है कि रखू को माया के हाथों में चूड़िया पहनानी पर दी है और अब आक्शली उसे टैस्ट करना है कि रगू सच में प्यार करता या सिर्फ अभी तक सिर्फ दावेई के जा रहे दो तो वहीं दूसरी तरफ रगु दिखा रहे हैं अपनी दर्यादिली असल में रगु की मा ने रगु को कुछ पैसे दिये थे समान लाने के लिए लेकिन रगु ने वो गरीब बच्चों में बाट दिये ये सब देख कर धनक इमोशनल हो गई और उसे लगता है कि रगु माया के साथ शादी करने का बस ड्रामा कर रहा है अन्टीवी के सीरिल भाभी जी घर पर है में तिवारी और विबूती ठीका मलखान की कर रहे हैं टंडे से दुनाई असल में तिवारी और विबूती को उनकी बीवियों ने घर से बाहर निकाल दिया था पहले ही तिवारी और विबूती परिशान थे कि टीका मलखान पहुंच गए इन दोनों से टैक्स वसूली करने के लिए ऐसे में फूटा दोनों का गुस्सा और पिट गए टीका मलखान क्योंकि ये भी कहीं पर लग गए है किसे आफिस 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 पर तो अब जो है थोड़ी से हालात सुधरे हैं किसी के तुरू हमको दुबारा घर में बुला लिया गया है तो आके इनसे बदला ले रहे हैं वेसी करिए मैं हमारे को जो हमारे बुरे वक्त में साथ नहीं दिया और हमारा मजाक उड़ाया हमसे पैसे वसूले तो अदे तेरी मतलब की कूट पार्ट चल रही है मतलब आउरत को खुशी रखा जाए तो ठीक है नाराज ना किया जाए क्योंकि एक संत बाबा उनके जीवन में आते हैं वो कहते हैं कि भाई तुमने नाराज किया था जिस वज़े से उन्होंने तुम्हें घर से बाहर निकाल दिया तो बहतर यह है कि सुक शान्ती से रहो खेर अपनी बीवियों से माफी मांगकर दुबारा तिवारी और विबूती अपने घर पहुँच गए और घर पहुँचते ही विबूती के लिए खड़ी हो गई नई मुसीबत जब अनिता भाबी की सहलिया विबूती पर बोली लगाने लगी सब टीवी के सीरियल जीजाजी छत परहे में जीजाजी पंचम बन गए है ममी अपनी फुल बोडी और फेस को पट्टियों से कवर करकर पंचम ममी बन कर पुलिस टेशन पहुँच जाते हैं असल में जीजाजी का दोस्त पिंटू हो गया है किरफतार और उसे चुणाने के लिए पंचम ने ये अवतार अपनाया है दरसल पिंटू, पंचम और इलाईची एक होटेल में पकड़े जाते हैं जिसके बाद पंचम और इलाईची तो अपने शादी का सर्टिफिकेट दिखा कर रिहा हो जाते हैं लेकिन फस जाते हैं पिंटू और ऐसे में भेज बदल कर पंचम पहुंचते हैं पुलिस टेशन पिंटू को बचाने के लिए कहानी में कुछ ऐसा ट्विस्ट आगे है जिसके कारण हमें जूट बोलना पड़ रहा है और हम दो आर्तों के एक साथ पती हो नहीं सकते हैं तो हम पिंकी दरोगा और हमारे तेवारी पुलिसमेन हैं जिनके पास हमें आज पंचम जाना हैं दो लड़कियों का एक पती और बनना दो हैं तो इस चक्कर में हम थोड़ा एसे एक डिसगाइस लेके गए ताकि हमारा काम भी बन जाए और किसी को पता भी ना चाहिए